नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से। दोस्तों, हर व्यक्ति की सुख समृद्धि काफी हद तक ऐसी स्त्री पर निर्भर करती है जो घर के सारे काम करें और सभी का ख्याल रखें। लेकिन कुछ ऐसे काम हैं जो महिलाओं को करने नहीं चाहिए, क्योंकि ऐसा करने पर महालक्ष्मी कभी नहीं आती। दोस्तों, प्राचीन काल से ही घर की बहू बेटियों को लक्ष्मी का रूप माना गया है। ऐसी मान्यता है एक स्त्री किसी भी घर को स्वर्ग या फिर नरक बना सकती है। हमारे शास्त्रों में बहू बेटियों की कुछ ऐसी आदतों के बारे में बताया गया है जिनकी वजह से खुशहाल परिवार भी नरक के समान हो जाता है, घर में दरिद्रता आती है। ऐसे में जानिए औरतों की कुछ गलतियों के कारण खुशहाल और करोड़पति परिवार भी कैसे भिखारी बन जाता है। तो चलिए दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको इसी के बारे में जरा विस्तार से बताएंगे। नंबर एक, जिस घर की औरतें अगर खाना खाते समय पांव को हिलाती हैं तो वो घर कभी भी बर्बाद हो सकता है। महालक्ष्मी रुष्ट हो सकती हैं, परिवार में तनाव और किसी बड़े मुखिया की नौकरी भी छूट सकती है। नंबर दो, दोस्तों, जिस घर की महिला झाड़ू को पैर से लगाती है या पैर से ठोकर मारती है या जानवर को मारती है, वहां कभी भी लक्ष्मी का वास नहीं हो सकता। ऐसे घर में हर वक्त बीमारी और परेशानी छा जाती है। माना जाता है कि झाड़ू में देवी लक्ष्मी का वास होता है। नंबर तीन, चूल्हे पर झूठे बर्तन या कढ़ाई को गैस पर झूठा छोड़कर अगर कोई महिला सो जाती है तो ऐसे घर में लक्ष्मी कभी नहीं आती। यह गरीबी और दुखों का बहुत बड़ा कारण है, इसलिए रात को चूल्हे पर झूठे बर्तन ना रखें। बर्तन को तुरंत धो डालें, क्योंकि बर्तन भी श्राप देते हैं। नंबर चार, दोस्तों, ठोकर से दरवाजा जिस घर की महिला खोलती है या बंद करती है, वहां भी धन की देवी माता लक्ष्मी नाराज हो जाती है। इसीलिए आपके घर में अगर ऐसा होता है तो उसे तुरंत रोक दें। ये विनाशकारी हो सकता है, क्योंकि महालक्ष्मी का आगमन यहीं से होता है। नंबर पांच, दोस्तों, अगर आपके घर की महिला घर की दहलीज पर बैठकर भोजन करती है तो इससे घर की बर्बादी का कारण बढ़ जाता है। हिंदू शास्त्रों में इसे बेहद अशुभ माना गया है। नंबर छह, दोस्तों, जिस घर की महिला रात या शाम को झाड़ू लगाती है उस घर में दरिद्रता आती है, इसीलिए इस आदत को छोड़ दें। खासकर बृहस्पतिवार के दिन पोछा नहीं लगाना चाहिए, क्योंकि बृहस्पति जब कमजोर पड़ते हैं तो घर में विनाशकारी गरीबी आती है।
नंबर सात, दोस्तों अगर किसी घर की महिलाओं को देर तक सोने की आदत है तो वो घर और परिवार के लिए अशुभ हो सकता है। देर तक सोने वाली स्त्री अपने पति, उसके परिवार और ससुराल वालों की असफलता का कारण बनती है। परिवार में मृत्यु भी हो सकती है। नंबर आठ, महिला का गाली देना या तेज आवाज में बोलना, इससे पूरे परिवार को श्राप लगता है। ऐसी महिला जहां भी जाती है, महालक्ष्मी इनसे कोसों दूर रहती है। नंबर नौ, दोस्तों जिस घर की महिला सुबह उठकर अपने घर का आंगन साफ नहीं करती, ऐसे घर में देवी लक्ष्मी कभी प्रवेश नहीं करती। घर की महिलाओं को सुबह उठने के बाद आंगन में पानी छिड़कना चाहिए और साफ करना चाहिए। तुरंत पूजा पाठ भी कर लेना चाहिए। सच मायने में महालक्ष्मी ऐसे ही घर में वास करती है। नंबर दस, दोस्तों एक शादीशुदा महिला को अपना मंगलसूत्र, चूड़ी, कान के कुंडल और पायल कभी उतार कर नहीं रखने चाहिए। ऐसा करने से पति की मृत्यु हो जाती है और महालक्ष्मी भी उल्टे पांव चली जाती है, क्योंकि जिस घर में स्त्री की पायल खनकती है वहां पर देवी लक्ष्मी का वास अस्थायी रूप से होता है। दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। आशा करते हैं आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक जरूर करें, साथ ही अपने दोस्तों में इसे शेयर करें और रोजाना इसी प्रकार के वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबाएं। दोस्तों मिलते हैं एक इसी प्रकार के नॉलेजेबल वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।